उत्तर प्रदेश में राजस्थान के जालोर की घटना को दोहराते हुए एक स्कूल के टीचर ने फिर एक छात्र की जान ली है। महज एक शब्द गलत लिखने पर टीचर ने इस छात्र की पिटाई की, उसे लात घूसों से मारा, जिसके बाद वो बुरी तरह से घायल हो गया और इलाज के अठारहवें दिन उसकी मौत हुई। यूपी के औरैया का यह मामला है। मिली जानकारी के अनुसार टीचर ने क्लास में बच्चों का टेस्ट लिया था, जिसमें छात्र से एक शब्द में गलती हो गई थी। नाराज टीचर ने उसे डंडे लात घूसों से इतना पीटा कि वह बेहोश हो गया। बच्चे के पिता का आरोप है कि परीक्षा में गलती करने पर टीचर ने उसकी पिटाई की। पिटाई से छात्र की हालत बिगड़ने पर घर वालों ने उसे अस्पताल में भर्ती कराया और इलाज के दौरान छात्र की मौत हो गई। अब पति पत्नी अभी इटावा में अपने बेटे का पोस्टमार्टम करा रहे हैं। परिवार का कहना है कि हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे को इंसाफ मिले। हम अपने बच्चों को स्कूल में पढ़ाई के लिए भेजते हैं, लेकिन टीचर उन्हें पीट पीट कर मार डालते हैं। बता दें कि बच्चे का परिवार दलित समुदाय से है, जो खेती कर अपने परिवार का खर्च चलाता है। अपने बच्चे की मौत के बाद परिवार इतना डरा हुआ है कि अपने 12 साल और 6 साल के बेटे को वह स्कूल नहीं भेजना चाहता। फिलहाल इस घटना की जानकारी मिलते ही सोमवार को स्कूल बंद कर दिया गया है। आरोपी टीचर अभी भी फरार है। पुलिस उसकी तलाश में जुट गई है। उसके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। डीआईओएस द्वारा शिक्षक को निलंबित करने के आदेश कॉलेज प्रबंधक को दे दिए गए हैं। भारत में कितने बच्चे कॉर्पोरल पनिशमेंट का शिकार होते हैं, इसका कोई ताज़ा आंकड़ा नहीं है, लेकिन दिनों दिन बच्चे के साथ शिक्षकों द्वारा की जा रही बेरहमी और दम तोड़ते छात्रों की संख्या में इजाफा हो रहा है। क्या यह सिर्फ एक कॉर्पोरल पनिशमेंट है जो परीक्षा में गलत उत्तर लिखने से हुई है, या जातिगत नफरत का रिजल्ट है? जरा सोचिए और आपके इस पर क्या विचार है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अन्य खबरों के लिए आज ही Equality News के फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।